Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 9 का chemistry का दूसरा चैप्टर pdartho ka vargikaran का ati laghu uttariya prashna। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला नंबर प्रश्न है, क्या धातुएं तत्व होती है? तो इसका उत्तर लिखना है हाँ। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न है, दो पदार्थों के रासायनिक संयोग से जो पदार्थ बनता है वह क्या कहलाता है? तो इसका उत्तर लिखना है यौगिक। चलिए तीन नंबर प्रश्न है, वायु के मुख्य अवयव क्या है? तो इसका उत्तर लिखना है यह नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प आदि का मिश्रण है। चलिए अगला प्रश्न है चार नंबर, भौतिक परिवर्तन अस्थायी क्यों होता है? तो इसका उत्तर लिखना है क्योंकि हमारे दैनिक जीवन में होने वाले कुछ परिवर्तन ऐसे होते हैं जो ज़रूरत एवं समय के साथ बदलती रहती है, जिसे पूर्ण पूर्व अवस्था में लाया जा सकता है। चलिए पाँच नंबर प्रश्न है, उस विधि का नाम बताएं जिसके द्वारा नमक और जल से बने विलयन से अवयवों को पृथक किया जा सकता है। तो इसका उत्तर लिखना है वाष्पन। चलिए छः नंबर प्रश्न है, बारूद किन किन पदार्थों का मिश्रण है? तो इसका उत्तर लिखना है बारूद सोरा क्वेश्चन पोटेशियम नाइट्रेट, गंधक और कोयले का मिश्रण है। चलिए सात नंबर प्रश्न है, क्या हीरा एक तत्व है? तो इसका उत्तर लिखना है हाँ। चलिए आठ नंबर प्रश्न है, विलयन की परिभाषा दें। तो इसका उत्तर लिखना है दो या अधिक पदार्थों का समांग मिश्रण विलयन कहलाता है। चलिए नौ नंबर प्रश्न है, क्या निलंबन में ठोस के कण दिखाई पड़ते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है हाँ। चलिए दस नंबर प्रश्न है, लोहे के चूर्ण में थोड़ा बालू के कण मिश्रित हो गए, इस मिश्रण से लोहे के चूर्ण को पृथक करने के लिए किसी एक तकनीक का नाम बताएं। तो इसका उत्तर लिखना है चुंबकीय पृथक्करण। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न है, तीन ऊर्ध्वपातित होने वाले पदार्थों के नाम लिखें। तो इसका उत्तर लिखना है नौसादर, कपूर, आयोडीन। चलिए बारह नंबर प्रश्न है, मिश्रणीय द्रव्य क्या है? एक उदाहरण दें। तो इसका उत्तर लिखना है वे द्रव्य जो एक दूसरे के साथ पूर्णतः मिश्रित हो जाते हैं मिश्रणीय द्रव्य कहलाते हैं। उदाहरण एल्कोहल और जल का मिश्रण। चलिए तेरह नंबर प्रश्न है, क्या कोलाइड के कणों का स्कंदन होता है? तो इसका उत्तर लिखना है हाँ। चलिए चौदह नंबर प्रश्न है, जल में उपस्थित हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करने वाले दो पदार्थों के नाम लिखें। तो इसका उत्तर लिखना है क्लोरीन जल और विरंजक चूर्ण।
चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न है, दूध से मक्खन कैसे निकाला जाता है? तो इसका उत्तर लिखना है मंथन विधि द्वारा। चलिए सोलह नंबर प्रश्न है, आयोडीन में धातुई चमक होती है, क्या आयोडीन को धातु माना जा सकता है? तो इसका उत्तर लिखना है नहीं। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न है, ठोस गैस का मिश्रण का एक उदाहरण दें। तो इसका उत्तर लिखना है मिट्टी और वायु का मिश्रण। चलिए अठारह नंबर प्रश्न है, नमक के एक जलीय विलयन को तनु बनाने में एक छात्र ने गलती से जल के स्थान पर उस एसीटोन मिला दिया, उस प्रक्रिया का नाम बताएं जिससे एसीटोन को पुनः प्राप्त किया जा सकता है।
में।
तो इसका उत्तर लिखना है प्रभाजी स्रावन। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, साठ डिग्री सेल्सियस ताप पर निर्मित पोटेशियम क्लोराइड के एक संतृप्त विलयन को कमरे के ताप पर ठंडा किया जाए तो क्या होगा? तो इसका उत्तर लिखना है वह गर्म लावा की तरह आकार ले लेगा और ठोस हो जाएगा। चलिए बीस नंबर प्रश्न है, धुआं और कुहासा दोनों एरोसोल है, बताएं कि इन दोनों में क्या अंतर है। तो इसका उत्तर लिखना है धुआं में परिक्षेपित प्रअवस्था ठोस है, जबकि कुहासा में प्रक्षेपित प्रअवस्था द्रव है। तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और class 9th का फिजिक्स, chemistry और बायोलॉजी का अति लघु, लघु और दीर्घ का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।